Hello guys, welcome to my channel Divya's cooking kitchen. अगर आपको कुछ मीठा खाने की क्रेविंग हो रही है और किचन में जाके घंटों तक कुछ बनाने का मन नहीं हो रहा है तो आप ये इंस्टेंट kalakand बना के खा सकते हैं, जो बहुत ही आसानी से बन जाएगा और आपको इसको घंटों पकाने की भी ज़रूरत नहीं होगी। तो उसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले मिल्क पाउडर। तो यहाँ पे मैंने दो कप स्किम्ड मिल्क पाउडर लिया है। आप किसी भी कंपनी का ये मिल्क पाउडर ले सकते हैं और इसमें डाल देंगे एक कप दूध। तो यहाँ पे हमने दो कप मिल्क पाउडर लिया है, तो इसमें एक कप हम दूध मिला देंगे और एक चम्मच डाल देंगे देसी घी। तो ये घी जो है ना आपको थोड़ा पीला पीला लग रहा है, तो यहाँ पे मैंने गाय का घी लिया है, इसलिए आपको थोड़ा पीला लग रहा होगा। और इसमें आधा कप हम डाल देंगे चीनी और इन सारी चीज़ों को हम कर लेंगे मिक्स। तो देखिए अभी ना यहाँ पे ये जो कढ़ाई है मैंने गैस पे नहीं रखी है, तो पहले हम गैस पे इसको नहीं रखेंगे, पहले इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे ताकि ये सारी चीज़ें ना मिक्स हो जाएं, क्योंकि जो मिल्क पाउडर है वो दूध में मिक्स होती है, उसमें गुठलियाँ बननी शुरू हो जाती हैं, तो इसलिए इसे हम अभी पहले ही मिक्स कर लेंगे। और जब ये सारी चीज़ मिक्स हो जाएंगी तो इसे अब हम रख लेंगे गैस के ऊपर और बिल्कुल लो फ्लेम करेंगे और जब तक चीनी घुल जाती है तब तक इसे हम इसी तरीके से लगातार चलाते हुए पका लेंगे, क्योंकि मिल्क पाउडर है ना तो ये न मतलब इसमें तले में लगना भी जल्दी से शुरू हो जाता है, तो इसलिए आप इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर पका लें जब तक कि इसकी चीनी घुल जाएगी। और जब चीनी इसमें घुलने लग जाएगी अच्छे से, देखिए घुल चुकी है चीनी और ये थोड़ा सा ना थिक भी होने लग गया है, यानी गाढ़ा होने लग गया है। तो यहाँ पे हम ले लेंगे आधा नींबू का रस लिया है मैंने, जो यहाँ पे हम जो खाना खाना खाते हैं नॉर्मली चम्मच से, तो वो डेढ़ चम्मच के करीब होगी। तो उसको आप इसमें डाल दीजिए नींबू के रस को और गैस का फ्लेम कर लीजिए इस समय मीडियम, और इसको लगातार आप इस तरीके से चलाएंगे ना तो इसमें एक दाने से बनने शुरू हो जाएंगे। तो देखिए नींबू का रस डाला है तो इसमें फटाफट से दाने बनने शुरू हो जाते हैं। आप देख रहे होंगे कि थोड़ा थिक भी होने लग गया है, तो आप इसे लगातार इसी तरीके से चलाइए और ये थोड़ा सा थिक ही हो जाएगा और साइड से ना पानी सा छोड़ने लग जाएगा, तो उस समय आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिएगा। तो ये देखिए काफ़ी हद तक ये गाढ़ा हो भी हो गया है और हल्का सा ना साइडों से पानी भी इसने छोड़ना शुरू कर दिया है। तो अब इस स्टेज पे मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी। तो देखिए अब ये हो गया है। जब इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से आ जाए तो अब हम यहाँ पे एक ट्रे भी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक ट्रे ले ली है इस तरीके से, आप चाहें तो कोई थाली भी ले सकते हैं।
उसमें आप तेल लगा दीजिए या घी लगा दीजिए और ऊपर से इस पर बटर पेपर लगा देंगे। तो यहाँ पे थोड़े से इसके पीस अच्छे से आ जाएँ, मैं इसलिए बटर पेपर लगा रही हूँ इसमें। आप चाहें तो डायरेक्ट बस किसी ट्रे या थाली में घी भी लगा सकते हैं, बटर पेपर की आपको ऐसी कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी। तो अब इस मिश्रण को हम इसमें फैला देंगे, ये जो हमने ट्रे तैयार करी थी। तो आप इसे अच्छे तरीके से इसमें फैला दीजिए। जैसे आपको पीस रखने हैं इसमें, अगर आप थोड़े छोटे पीस रखना चाहते हैं तो देख लीजिए जिस तरीके के आप पीस रखने चाहते हैं। मैं यहाँ पे थोड़े से इसके मोटे थिकी पीस रखना चाहती हूँ, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसको मैं पूरे में नहीं फैलाऊँगी, आधे पर ही मैं इसको सेट कर दूँगी। यहाँ पर ये देखिए, आप इस तरीके से प्रेस करते जाइए और इसे एकदम स्मूथ कर लीजिए। देखिए ये अच्छे से सेट हो गया इसमें। तो यहाँ पे थोड़े से मुझे मोटे पीस रखने हैं, तो बाज़ार जैसे रखने हैं ना, तो इसलिए मैंने यहाँ पर इस तरीके से कर दिया है। और मेरे पास फ़िलहाल यहाँ पे बादाम ही थे, तो मैंने बादाम ही इसमें डाल दिए हैं। आप चाहें तो इसमें पिस्ता डाल सकते हैं, काजू डाल सकते हैं, जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स हों। और हल्का सा प्रेस कर देंगे और दो घंटे के लिए इसे हम सेट होने के लिए रख देंगे। तो दो घंटे के बाद देखिए ये अच्छे से इस पर सेट हो चुका है और इसे हमें फ्रिज में भी रखने की ज़रूरत नहीं है, ये बाहर ही ऐसे सेट हो जाएगा। तो अब हम इसके पीसेस कट कर लेते हैं। तो देखिए ये बहुत ही आसानी से बनने वाला kalakand है जो बहुत आसानी से बन जाएगा। देखिए इसके पीसेस भी बहुत आसानी से कट जाते हैं और कभी भी मन करता है कुछ मीठा खाने का, और गर्मी में तो ना वैसे भी किचन में घुसने का मन ही नहीं होता, तो ये बहुत ही जल्दी से बन जाएगी और आपकी क्रेविंग भी ख़त्म हो जाएगी। तो देखिए बहुत ही शानदार से इसमें ये kalakand बन के तैयार हुआ, एकदम रसीला सा बनेगा। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और kalakand की recipe मैं पहले भी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, तो उसका लिंक भी मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। तो ये बहुत ही tasty सा kalakand हमारा बनके तैयार हुआ है। गाइस रेसिपी आप ट्राई ज़रूर कीजिए। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।